आज मैं आपको बनाना बता रही हूँ कैनलाउनी इटेलियन पास्टा रेसेपी है और यह बहुत ही मज़े की रेसेपी होती है इसमें हम इस पास्टा की शेप जो होती है वो एक पाइप की शेकल की होती है और इसमें हम मिन्समीट यानि की फिलिंग करेंगे और मुख्तलिफ चीज़ेस की लेयर्स लगाएंगे और फिर इसको बेक करेंगे तो इस रेसेपी को करने से पहले मैं आपको यादला दूँ कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें QQi TV और लाइक करें शेयर करें बेल आइकॉन के बट्न को दबाएं जी लाइक दोर करेंगे ना तो फिर हम अपना ही रेशिपी स्टार्ट करते हैं 250 ग्राम्स कैनलाउनी 500 ग्राम्स बीफ या मतन का पीमा 500 ग्राम्स टमाइटो सॉस या टमाइटो प्यूरी 100 ग्राम्स सॉसेज़स को काट लेंगे 100 ग्राम्स सलामी आपको जो भी अवेलिबल हो वो सलामी ले लें और अगर आप पास यह नहीं अवेलिबल है तो मत लें यह सिर्प टेस्ट चेंज करने के लिए हैं 1 ग्राम्स टेस्ट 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 पैप्रिका, ओलिव ओई, 4 टेबल स्पून, जिविवर्स हम शुरू करते हैं, पहले हम जब यह हमारा ओईल गरम हो जाएगा तो फिर हम इसमें गार्लिक डालते हैं, प्रालिक पर प्रस्ताथे हो जाएगा तो फिर हम इसमें पीमा डालेंगे, यह पड़ा बारीक नहीं लिया है, मोटा मोटा लिया है, आप चाहें तो बारीक पीमा भी ले सकते हैं, तो हाथ का पड़ा है, अब हम इसमें औरागनो, बेजल, नमक, पैपरिका, और काली मिच, अब आप इसमें पैपरिका की जगा लाल मिच भी डाल सकते हैं, और अगर आपको इसको चाहिए अपना कुछ देसी टच, तो आप अपने देसी मसारे डाल सकते हैं, ति कि मेरे बच्छे नहीं प्संद करतें, जो चीज जैसी है उसको वैसे पसंद करतें और पिर मेह न तो प्संद करते हैं कि अगर आप चाहिए तो इसको चेंज कर सकते हैं, इसको हम अगला इस्टैप बताते हैं, इसको भून दिया है, अब हम इसमें सोड़ा सा पानी डालेंगे, ताकिस की स्पीम बनें और मारे पीमा अच्छी तरह जल जेंगे, हम इसको निट लाके और बिल्कुल हलकी आँच पे काएंगे, आईच सी लिए जीवर्स मैंने निट माती प्रेस लिया था, तो असलिए हम इसमें, इसको पकागे और रॉन पंड़ीत हर्प्स ढ़लेंगे, तो बेजल डालन दिया एंगे, आटाटी स्पूं मेरे, पालड़न दालन Dri, द्धाय्ट बार पाॉडर डालन देंगे तो अमसाले औरफोचे हो फैपरिका डाल देने की साँसाल फैपेश बादे दो सोलिक और एसमेद ब्ल़त को कि लेका पणकाएंगे काफी थिक है तो मैं इसमें तुरसा पानी और मिलाजी तुए इसको मैं अच्छी तरह से पकाके और अलग रगते हूंगी अब हम अपना दूसरे स्ट्रैप बताते हैं अब हम जो है अपने माजरेला चीज को तारी काटनेंगे रगते हैं कि हमें ये बाद में अपने में मिलाना है कि हमें मिलाना है चाहें कि इसको स्ट्रैड भी कर सकते हैं और इसको हम एक बोल में डाल देंगे इसी इसी बोल में हम ये चड़र चीज की डाल देंगे इसमें ये अपने सलामी स्लाइस भी बारिक बारिक काटके अगर आप को सलामी में ही मिले रहा से तो मिल जाती है पाक सामे में मिल जाती है और आप अगर नहीं मिले तो सिर्फ आप टीमा भी डाल सकते हैं यह कोड़ा और बारी करते हूंगी और इसमें के मैं एग मिला हूंगी जी वरस अब मैं आपको वाइट सॉस मिलाना बता देता हूं जो हम इसमें डालेंगे 4 टेबिस्पोर मैंने बटर लिया है इसको मैल्ट होने देंगे जब बटर मैल्ट हो जाए तो फिर हम इसमें 4 टेबिस्पोर प्लेन फ्लार डाल देंगे और इसको हम पकाएंगे थोड़ा बहुत ही अच्छी बटर की समयल आ रही है लेकिन अभी हमारा जो है यह तोड़ा पकेगा उसके बाद हम इसमें मिल्क दाएंगे टू एंड हाफ कप मिल्क लिया है मैंने और नमक है और काली मिल्च है सीजनिंग में यह है और पुरा से चैटर चीज है काली मिल्च डाल दाल दिया अब को मालम है मैं हमेशा पिंक सॉल्ट इस्तमाल करती है हमालियन पिंक सॉल्ट अब हम आइस्ता इस्ता मिल्क दालेंगे और इसको हम बिल्कुल बन कर देंगे इसकी फ्लेम बिल्कुल बन कर देंगे अब हम इसको विस्प से मिक्स करेंगे फुरी देर में यह थिक होना शुग हो जाएगा देखें काफी त्रेक हो गया है तो मैं सॉल बखाएंगे हम इसमें चीज़ डाल देंगे साही है अब हम इसमें चीज़ डाल देंगे चैड़ चीज़ वाइट सास कहें बेश मुल्स सास कहें आप रू के हैं इसमें फ्रेंच में रू कहते हैं मैं इसके फ्लेम बंदर रहे हूँ ठीक है हमारे जीवर्स तेख रहे हैं में हमारा पिमा भी पक्के और अब खंडा हो गया है अब हम इसमें यह दोनों चीजां मिला देंगे अच्छी पनाव इसके मिलाएंगे उसके बाद हम इसको इंग कैनलोनी में फिल करेंगे इसके अंदर फिल करेंगे मैं अब बताती है जीवर्स हमने मिक्स कर लिया है अब हम इसमें एक हाद नीचे रखेंगे और इसको फटते जाएंगे अब इसको रखते जाएं इसको फिल करते जाएं और रखते जाएं जब पूरे तयार हो जाएंगे फिर हम इसकी असेंब्लिंग बताएंगे आपको तीकिए चले मैं यह सारे फिल करती हूँ फिर आपसे में यह हमने फिलिंग कर लिया है अब हम अपने सेटिंग करते हैं नीचे हम पुरा लगा देंगे इसके बाद हम अपने कैनलाओनी जो है इसको सेट करेंगे ठीक है यह दिए फूरी होगी है ट्वार्फ अब हम इस पर बाफित बैशिमल सॉस या वाइट सॉस लगाएंगे आपना रेट सॉस डाले देंगे अब फिर हम बाकी बाकी भी गैम लॉनी डाल देगे अब हम इसको उपर और वाइट सॉस डाले जेए बद्टे थोड़ा पहले रेट सॉस डालेजे इसके बाद वाइट सॉस से पूरा कवर कर देंगे अब हम इसमें वाइट सोस टाउगे अब यह होगे है अब मैं इसके उपर चैटर चीज आ लोगे अगर आपके पास परमेशन चीज हो तो आप वो डाल सकते हैं इसको 160 degree centigrade पे 45 minute के लिए बेख करेंगे ओवन में जे वर्स मैंने यह ओवन में से निकाल लिया है यह 45 minute के लिए मैंने 180 degree centigrade पे रखा था अब अपने ओवन के हिसाब से इसको रख सकते हैं और यह 45 minute में बिलकुल रेडी है 30 minute तक मैंने इसको फॉइल से कवर कर दिया था 30 minute के बाद मैंने फॉइल हटा दिया था जब मैं रख रही थी उस वाद मैंने थोड़ा सा इस पे मौजरेला चीज भी डाल दिया था ताके ज़रा और अच्छा यमी बन जाए और उसके बाद अब यह तयार है आप इसको जरूर ट्राइ कीजेगा बनाएएगा इंजॉई कीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा क्यू क्यू आई टीवी को और लाइक करें और कॉमेंट्स में बताएं कि कैसा लगा फिर चलती हूँ दौाओं में याद कीजेगा अलाहाफिज बाई